Fighter का ट्रेलर रिलीज करते ही HrithikRoshan और deepikapadukone ने लोगों के नस नस में देशभक्ति घोल दी है। ट्रेलर की शुरुआत में एयरक्राफ्ट उड़ता दिखता है और बैकग्राउंड में ऋतिक की आवाज में डायलॉग सुनाई देता है। ऋतिक ने जो डायलॉग बोला पूरे ट्रेलर में वैसा करके भी दिखाया है। एक एक दुश्मन को चुन चुन कर ठोका है। ट्रेलर में ऋतिक का डैशिंग और दीपिका का ग्लैमरस के साथ कड़क अंदाज देखने को मिल रहा है। वहीं रोबदार अंदाज में अनिल कपूर सबका दिल जीतते नजर आ रहे हैं। इन शॉर्ट ऋतिक और दीपिका ने अपनी प्रेजेंस और किलर एक्टिंग से हर फिल्म के हर एक फ्रेम को सुपर हिट बना दिया है। लेकिन ट्रेलर के 5 ऐसे सीन्स हैं जो लोगों की जान बन गए हैं, जिन्हें देखते ही लोगों में जोश, जज्बा, गुस्सा और फतेह की आग जलने लगती है। चलिए एक एक करके देते हैं उन पांचों सीन्स की अपडेट। नंबर 1, HrithikRoshan की एंट्री। फिल्म के ट्रेलर की शुरुआत धमाकेदार एक्शन और ऋतिक के एक दमदार डायलॉग के साथ होती है। इस दौरान पैटी यानी ऋतिक का एंट्री सीन हाईलाइट किया जाता है, जिसे देखते ही हर किसी के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। HrithikRoshan हवा में एक्शन और फाइटर जेट से दुश्मनों का खात्मा करते नजर आते हैं। नंबर 2, स्क्वाड लीडर्स की बॉन्डिंग। ट्रेलर में HrithikRoshan, अनिल कपूर, deepikapadukone और बाकी सितारों के बीच काफी अमेजिंग बॉन्डिंग दिखाई गई है, जो एक ही पल में आपका ध्यान अपनी ओर खींच लेगी। आपस में प्रैक्टिस करने से लेकर ऑफ ट्रिप्स और जमकर बर्फ में खेलना एकदम परफेक्ट बॉन्डिंग दिखाता है। Number 3, Pulwama attack. Villain की एंट्री होते ही पुलवामा अटैक दिखाया जाता है, जिसने पूरे भारत को झंझोर कर रख दिया था। इस हादसे में देश के 40 जवान शहीद हो गए थे। जिस तरह से टीजर में ये सीन दिखाया गया है, उसने लोगों के अभी से ही रोंगटे खड़े करवा दिए हैं। नंबर 4, पीओके वाला सीन। HrithikRoshan अपनी पूरी टीम के साथ पाकिस्तान में घुसते हैं और हवा से आग के गोले पाकिस्तान पर बरसाते हैं। इस दौरान वो पीओके का असली मतलब समझाते हैं कि कैसे पाकिस्तान ने कश्मीर को ऑक्यूपाइड कर रखा है, लेकिन अगर इंडिया अपने पर आ गया तो वो पाकिस्तान को भी ऑक्यूपाइड कर देगा। एंड नंबर 5, ऋतिक और विलन वाला फाइट सीन। ट्रेलर के एंड का सबसे हाईलाइट पॉइंट है इसकी फाइट, जो HrithikRoshan और फिल्म के विलन के बीच दिखाई गई है। इसने फैंस को अंदर तक हिला कर रख दिया है और मूवी के लिए पागलपन 10 गुना बढ़ा दिया है।
Bollywood की latest news, gossip, film reviews, song reviews के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Crazy 4 Bollywood को। And yes, don't forget to press the bell icon ताकि हमारे चैनल पे आई कोई भी नई इंफॉर्मेशन आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाएं।